साथियों नमस्ते। तो आज हम अध्याय एक का जो हमारा उदाहरण नंबर ग्यारह है उसको सॉल्व करेंगे और हमारा प्रश्न है संख्या रेखा पर पाँच दशमलव स्थानों तक अर्थात पाँच पॉइंट तीन सात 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 तक पाँच पॉइंट तीन सात के ऊपर बार का निरूपण देखिए। पहले तो देखो पाँच पॉइंट तीन सात के ऊपर बार का मतलब है कि ये जो सात है वो बार बार आ रहा है, हर बार आ रहा है। तो ऐसी संख्याओं को हमें संख्या रेखा पर कैसे निरूपित करना है आज अपन वो समझेंगे। तो सबसे पहले तो देखो हमें जो अंक दिया है वो है पाँच पॉइंट तीन और सात के ऊपर बार। तो इसका मतलब तो ये हो गया कि ये जो संख्या है वो पाँच से बड़ी है और छः से छोटी है, यानी कि ये जो नंबर है वो पाँच और छः के बीच में है। तो पहले जो हम संख्या रेखा बनाएंगे वो पाँच और छः तक की बनाएंगे और इसके बीच में दस बराबर खाने बनाएंगे। यानी कि सबसे पहली जो संख्या रेखा होगी उसमें सबसे पहले पहले तो संख्या रेखा अनंत तक जाती है, है ना, ये हमें ध्यान रखना है। और पहला नंबर हमें फाइव लेना है और उसके बाद में सीधा क्या आएगा, सिक्स आएगा। अब फाइव का मतलब होता है फाइव पॉइंट ज़ीरो, है ना। फिर उसके बाद क्या आता है, पाँच पॉइंट एक, फिर आता है पाँच पॉइंट दो, फिर आता है पाँच पॉइंट तीन, पाँच पॉइंट चार, पाँच पॉइंट पाँच, ठीक है, फिर पाँच पॉइंट छः। अब आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, आप इनके बीच में जो डिस्टेंस ले रहे हैं ये सबकी डिस्टेंस इक्वल होनी चाहिए, है ना। पाँच पॉइंट छः के बाद में आएगा पाँच पॉइंट सात, फिर पाँच पॉइंट आठ, पाँच पॉइंट नौ और पाँच पॉइंट नौ के बाद में छः पॉइंट जीरो, ठीक है। और आपको यहाँ पर स्केल का प्रयोग करना है, मैं केवल आपको समझा रहा हूँ कि आपको प्रश्न कैसे सरल करना है। तो हमने पाँच और छः के बीच में ये सारी संख्याएं प्रदर्शित की। हमारी संख्या किसके बीच में है, तो हमारी संख्या पाँच पॉइंट तीन और पाँच पॉइंट चार के बीच में। देखो पॉइंट के बाद यहाँ तीन आ रहा है, इसका मतलब अगला नंबर क्या आएगा, पॉइंट चार। तो हमारी संख्या जो है वो पॉइंट पाँच पॉइंट तीन और पाँच पॉइंट चार के बीच में है। तो अब हम इसको क्या करेंगे, जूम करेंगे। जूम मतलब बड़ा करेंगे, और बड़ा करने का मतलब हम एक अलग संख्या रेखा बनाएंगे। और वो जो संख्या रेखा स्टार्ट होगी हमारी, वो कहाँ से स्टार्ट होगी, उस, उसकी शुरुआत होगी पाँच पॉइंट तीन जीरो से, समझ गए ना, पाँच पॉइंट तीन जीरो से। फिर अगला नंबर आएगा पाँच पॉइंट तीन एक, फिर उसके बाद नंबर आएगा पाँच पॉइंट तीन दो, पाँच पॉइंट तीन तीन, पाँच पॉइंट तीन चार, पाँच पॉइंट तीन पाँच, पाँच पॉइंट तीन छः, पाँच पॉइंट तीन सात, पाँच पॉइंट तीन आठ, पाँच पॉइंट तीन नौ, और तीन नौ के बाद में ये पाँच पॉइंट चार बन जाएगा, है ना, पाँच पॉइंट चार ज़ीरो, है ना। कैसे आया तो देखो पाँच पॉइंट तीन नौ में जब हम क्या जोड़ेंगे, पॉइंट ज़ीरो वन जोड़ेंगे तो नौ और एक हो गया दस, कैरी लगा वन, तीन और एक हो गया चार, और ये हो गया पाँच, पाँच पॉइंट चार जीरो बन जाएगा, ठीक है। फिर हम यहाँ पर संख्या रेखा को आगे की ओर बढ़ा देंगे दोनों तरफ से। चलो अब हमारी जो संख्या है वो क्या है, पाँच पॉइंट तीन सात है। इसका मतलब ये पाँच पॉइंट तीन सात और तीन आठ के बीच में है। तो हम पाँच पॉइंट तीन सात और तीन आठ को अब और जूम करेंगे। जैसे मोबाइल में हम किसी फ़ोटो को जूम करते हैं ना, तो इसको भी नंबर लाइन को हम जूम करेंगे, यानी हमारी संख्या इनके बीच में कहीं ना कहीं पर है। तो अब हम जो अगला नंबर लेंगे उसकी स्टार्टिंग कहाँ से होगी, पाँच पॉइंट तीन सात जीरो से होगी। तो यहाँ पर मैं वो नंबर लिख देता हूँ पाँच पॉइंट तीन सात और उसके बाद जीरो। फिर अगला नंबर क्या आएगा, पाँच पॉइंट तीन सात एक, फिर अगला नंबर पाँच पॉइंट तीन सात दो, फिर अगला नंबर पाँच पॉइंट तीन सात तीन, फिर पाँच पॉइंट तीन सात चार, और फिर पाँच पॉइंट तीन सात पाँच, फिर पाँच पॉइंट तीन सात और छः, फिर पाँच पॉइंट तीन सात सात, फिर पाँच पॉइंट तीन सात और आठ, है ना। फिर आगे चलते रहो आप, फिर आएगा पाँच पॉइंट तीन सात नौ, और अगला जो नंबर होगा वो क्या होगा, पाँच पॉइंट तीन फिर सात नौ के बाद आठ जीरो, है ना, एक जुड़ जाएगा इसमें आठ जीरो। <clears throat> ध्यान रखना इनके बीच में जो डिस्टेंस है वो सबकी इक्वल होनी चाहिए। चलो अब हमारा नंबर क्या है, हमारा नंबर है पाँच पॉइंट तीन सात सात। इसका मतलब ये तीन सात सात के बाद में यहाँ आठ के बीच में है, यानी पाँच पॉइंट तीन सात सात और पाँच पॉइंट तीन सात आठ, इनके बीच में कहीं ना कहीं हमारा नंबर है, ठीक है। अब इनको हम क्या करेंगे, जूम करेंगे। तो चलो अब एक और हम संख्या रेखा खींचते हैं और इसकी जो शुरुआत होगी वो कहाँ से होगी, पाँच पॉइंट तीन सात सात से शुरू होगी। तो मैं इसको ऐसे लिखता हूँ, पाँच पॉइंट तीन सात सात और जीरो, सात सात के बाद में जीरो। अगला नंबर क्या होगा, अगला नंबर होगा पाँच पॉइंट पाँच पॉइंट तीन सात सात एक। फिर अगला नंबर क्या होगा, पाँच पॉइंट तीन सात सात दो। फिर अगला नंबर पाँच पॉइंट तीन सात सात तीन, फिर पाँच पॉइंट तीन सात सात चार, फिर पाँच पॉइंट तीन सात सात पाँच, फिर अगला नंबर पाँच पॉइंट तीन सात सात छः, फिर हमारा नंबर हो जाएगा पाँच पॉइंट तीन सात सात और एक और सात, फिर आ जाएगा पाँच पॉइंट तीन सात सात और आठ, ठीक है।
फिर उसके बाद में पाँच पॉइंट तीन सात सात नौ और लास्ट में आ जाएगा पाँच पॉइंट तीन सात सात और उसके बाद में आठ, है ना। नौ के बाद, नौ के बाद दस होता है, तो ये हो जाएगा आठ जीरो, यहाँ पर आएगा आठ जीरो। देखो इसको समझना, ये नौ के बाद एक हासिल लगेगा तो ये जीरो हो जाएगा और ये आठ हो जाएगा, यानी नंबर बनेगा पाँच पॉइंट तीन सात आठ जीरो, ठीक है। अब हमारा नंबर है पाँच पॉइंट तीन सात सात सात, कहाँ है सात सात सात? तो देखो यहाँ पर है सात सात सात। अब ये नंबर हमारा कहाँ है? एक सात और है, एक सात और है। इसका मतलब देखो इसके बीच, बीचों बीच में क्या होगा, इसके बीचों बीच में होगा, ये बीच का पॉइंट जो है वो पॉइंट पाँच का होगा, है ना, पाँच का होगा। तो पाँच के बाद छः और ये सात, यानी हमारा जो नंबर है वो पाँच स्थानों तक लगभग यहाँ पर होगा, इस साइड में होगा। इस साइड में क्या होगा हमारा नंबर पाँच पॉइंट तीन सात के ऊपर बार, ये हमारा नंबर जो है लगभग यहाँ पर होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है आपको प्रश्न संख्या ग्यारह करना है। और अगर मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों को शेयर करना है। Thank you.